Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है difference between kishmish and munakka. दोनों ही सूखे हुए अंगूर हैं जिन्हें हिंदी में मेवे यानी ड्राई फ्रूट्स कहा जाता है। तो चलिए आज इनके विषय में जाना जाए। आज सबसे पहले किशमिश। किशमिश फारसी यानी पर्शियन शब्द है जिसका अर्थ होता है सूखा हुआ अंगूर या dried grapes. इस शब्द की असल उत्पत्ति तुर्की भाषा से है और वहाँ मुख्यतः बिना बीजों वाले अंगूरों को ही सुखाकर किशमिश बनाया जाता है। इसलिए आप किशमिश को बिना बीजों वाला रेजिन मान सकते हैं। रेजिन सूखे अंगूरों के लिए अंग्रेजी शब्द है। रेजिन अनेक रंगों और आकारों में बाजार में उपलब्ध है। भारत में किशमिश अर्कवती, शरद और थॉमसन सीडलेस के अनेक किस्मों जैसे सुनाका, ताशे गणेश, माणिक चमन आदि से बनाया जाता है। इसके अनेक रूपों के विषय में जानने के लिए आप हमारा पिछला video देख सकते हैं। किशमिश लगभग सन 2000 ईसा पूर्व से पर्शिया अर्थात आज का ईरान और मिस्र या इजिप्ट में बनाया जा रहा था और आज भी यह दुनिया का सबसे प्रसिद्ध सूखा फल है जो अपनी मिठास के लिए हर आयु वर्ग में प्रचलित है। किशमिश को आप ऐसे भी खा सकते हैं। इसका उपयोग आप ब्रेकफास्ट सीरियल के साथ भी कर सकते हैं। केक, कुकीज और कस्टर्ड आदि पकवानों में भी किशमिश का उपयोग अन्य फलों और मेवों के साथ किया जा सकता है। भारतीय मीठे पकवानों खीर, हलवा, मीठे चावल, पंजीरी के लड्डू आदि का भी यह अभिन्न अंग है। किशमिश काबुली पुलाव की मुख्य सामग्री में से एक है। यह किशमिश हर किराना दुकान में उपलब्ध है। इसका मूल्य किशमिश के रूप पर भी निर्भर करता है। 100 ग्राम किशमिश का मूल्य 30 से 35 रुपए से शुरू हो जाता है। इसके समाप्त होने की अवधि 6 महीने है। इसको आप अच्छे से बंद होने वाले डब्बे में नमी, गर्मी और रोशनी से दूर संभाल कर रखें। आज दूसरा है मुनक्का। संस्कृत में अंगूरों को द्राक्ष फलम कहते हैं और इस कारण हिंदी तथा बहुत सी भारतीय भाषाओं में अंगूरों को द्राक्ष भी कहा जाता है, जबकि आयुर्वेदिक दवाओं की पुस्तक में द्राक्ष का अर्थ है सूखा हुआ अंगूर, जिसमें एक से चार तक बीज हो सकते हैं और उसकी बाहरी सतह यानी स्किन पर इस तरह की झुर्रियां भी होनी चाहिए और यही द्राक्ष मुनक्का के नाम से प्रसिद्ध है। मुनक्के को अंगूर से अक्सर अपजोश प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है। इस प्रक्रिया में गर्म उबलते पानी में अंगूरों को कुछ सेकंड के लिए डालकर तुरंत निकाल लिया जाता है और फिर उन अंगूरों को सुखाया जाता है और इस तरह मुनक्का प्राप्त होता है। भारत में मुनक्का भूरे से काले रंग वाले बीज वाले अंगूरों की किस्म अनबे शाही से बनाया जाता है। मुनक्के को भी अंग्रेजी में रेजिन कहते हैं। मुनक्के का उपयोग ऐसे खाने तथा आयुर्वेदिक सिरप और टॉनिक बनाने में भी किया जाता है। वैसे आप हर भारतीय पकवानों में किशमिश के बदले मुनक्का उपयोग कर सकते हैं। मुनक्का हर किराना दुकान पर उपलब्ध है। काले रंग का मुनक्का इस सुनहरे रंग के मुनक्के से अधिक महंगा होता है। 100 ग्राम मुनक्के का मूल्य 90 से 100 रुपए से शुरू हो जाता है।
इसके समाप्त होने की अवधि लगभग 12 महीने होती है। इसे अच्छे से बंद होने वाले डब्बे में नमी, गर्मी और रोशनी से दूर संभाल कर रखें। यह है कटी किशमिश, इसमें कोई बीज नहीं है, जबकि ये देखिए मुनक्के के अंदर ये छोटा सा बीज। ये दोनों का मुख्य अंतर है। मुनक्का भी मीठा मगर किशमिश के मुकाबले थोड़ा अधिक गूदेदार होता है। ताज़े अंगूर के मुकाबले किशमिश में chlorophyll A, chlorophyll B, xanthophyll और कैरोटीन्स जो अंगूर के पिगमेंट होते हैं नहीं पाए जाते। इसमें विटामिन सी, विटामिन ई और विटामिन के भी अंगूर के मुकाबले कम होते हैं। इसलिए ताज़े फलों का कोई विकल्प नहीं है। फिर भी अन्य परिष्कृत खाद्य उत्पादों यानी प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स के मुकाबले किशमिश एक अच्छा और सेहतमंद विकल्प है। किशमिश और मुनक्के में अन्य विटामिन जैसे vitamin B six, niacin, folate, choline अंगूर जितने या उससे अधिक मात्रा में होते हैं। किशमिश और मुनक्का दोनों में ही वसा या फैट नहीं होता है। इन दोनों में ही अच्छी मात्रा में बोरोन होता है। यह बोरोन विटामिन डी के साथ मिलकर हड्डियों और जोड़ों को सुदृढ़ रखता है। इनमें विद्यमान एंटीऑक्सीडेंट शरीर की कोशिकाओं में होने वाले नुकसान को रोकने में सहायक हैं। इस तरह से अनेक रोगों जैसे हृदय रोग, कैंसर, स्ट्रोक से शरीर को सुरक्षा मिलती है। यदि Everyday Life में आप किशमिश या मुनक्का में से एक का सेवन करना चाहते हैं तो मुनक्का एक बेहतर विकल्प है, क्योंकि मुनक्के के बीजों में प्रोएंथोसाइनिडिन होता है जो एक मजबूत एंटीऑक्सीडेंट है और अंगूर के बीजों से ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट प्राप्त कर एक हेल्थ सप्लीमेंट की तरह बेचा जाता है। इसलिए मुनक्के को खाते समय बीज कभी ना फेंकें। मेवे या Dried Fruits खाते समय एक बात सदैव ध्यान रखें कि इनका सेवन बहुत अधिक मात्रा में ना करें। और हम आशा करते हैं कि आज की हमारी किशमिश और मुनक्के की यह झलक आपकी Everyday Life में जरूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.